तो आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ एकदम नई सी रेसिपी। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम ये घर की जो चक्री होती है, उसमें दाल को दरते हैं मतलब दाल को हम लोग पीसते हैं, मीन्स दाल के टुकड़े करते हैं। तो ये हमारी घर की चक्री है, जिसमें हम दाल को दरने वाले हैं। तो इस तरह से उड़द की दाल को दरा जाता है। तो जैसा कि आप देख ही सकते हैं, हमारी घर की जो काली वाली दाल है, वो दर चुकी है, मीन्स वो तैयार हो चुकी है। तो अब हम दो कटोरी दाल लेकर इसके अंदर पानी डालकर इसे अच्छे से पाँच छः घंटे के लिए भिगा देंगे। इसके बाद हम दाल को अच्छी तरह से धुल देंगे और ऊपर के छिलके निकाल कर दाल को तैयार कर लेंगे। तो हमारी दाल अच्छे से धुल चुकी है और उसका पानी भी मैंने निकाल दिया है। तो हम दाल को मिक्सर की वाटी में डालकर अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पर मसालों के लिए मैंने जीरा लिया है और काला नमक लिया है। तो जीरे को हम भून लेंगे और मसालों को पीस लेंगे। और जैसा कि आप देख ही सकते हैं, हमारा दाल भी पीस कर तैयार हो गया है। तो दाल को हम किसी बाउल में या किसी बर्तन में निकाल लेंगे और उसे अच्छी तरह से पाँच मिनट तक फेंटेंगे। पाँच मिनट तक फेंटने के बाद हम दाल को चेक करेंगे कि हमारी दाल जो है वो अच्छे से तैयार हुई है कि नहीं। इसके लिए हम बॉल को उल्टा करेंगे। अगर हमारी दाल नहीं गिर रही है तो मतलब हमारा पेस्ट तैयार है। तो आज हम अपनी रेसिपी में बनाने वाले हैं Mirchi ke dahi vade। तो इसके लिए हम मिर्ची को बीच से कट लगा लेंगे और कढ़ाई में तेल को गरम कर लेंगे और अपने हाथों पर पानी लगाकर इस तरह से दाल वाला पेस्ट लेंगे और बीच में हरी मिर्ची को भर देंगे। तो सेम इसी तरह से हम सारे वड़ों को बनाकर तैयार कर लेंगे। मिर्ची का वड़ा भी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, तो इसलिए आज मैंने Mirchi ke dahi vade बनाए हैं। सारा प्रोसेस सेम वड़ों की तरह ही होता है और आप देख ही सकते हैं ऑयल में डालने के बाद यह कितना अच्छे से फूल रहा है। तो बस इसी तरह से हम सारे वड़ों को अच्छे से उलट पलट कर फ्राई कर लेंगे। इन वड़ों को हम चटनी से भी खा सकते हैं। वैसे आज मैं Mirchi ke dahi vade बना रही हूँ, तो आप चाहे तो इस वड़ों को ऐसे भी खा सकते हैं चटनी के साथ और चाहे तो दही में डुबाकर भी खा सकते हैं। तो जैसा कि आप देख ही सकते हैं, हमारे वड़े जो है गोल्डन फ्राई हो गए हैं। तो हम इन्हें अच्छे से उलट पलट लेते हैं और उसके बाद इन्हें निकाल लेते हैं।
वड़ों को निकालने के बाद हम दूसरा बैच भी इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो सेम पहले की तरह ही हथेलियों पर हम पानी लगाएँगे और जो है वड़े का पेस्ट लेंगे और बीच में मिर्ची को भर कर हाथों पर उलट पलट कर अच्छे गरम तेल में डालेंगे। वड़ों को तेल में डालने के बाद थोड़ी देर तक हम वड़ों को टच नहीं करेंगे। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि हमारे वड़े जो हैं वो अपने आप ही उलट जाएँगे। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि हमने दाल को अच्छी तरह से अपने हाथों से फेंटा है। तो फ्रेंड्स, हमारा दूसरा बैच भी तैयार हो गया है। तो अब हम इसे भी अच्छे से उलट पलट लेते हैं और गोल्डन फ्राई कर लेते हैं। तो अब हमारे वड़े जो हैं गोल्डन फ्राई हो गए हैं, तो हम इन्हें उलट पलट कर निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा दूसरा बैच भी तैयार हो गया है। तो इसी तरह से हम अपना तीसरा बैच भी तैयार कर लेंगे और वड़ों को अच्छा गोल्डन फ्राई होने तक उलट पलट कर सेक लेंगे। वड़ों को बनाने के लिए मैंने 200 ग्राम काली उड़द का दाल लिया है, जो हमारे घर का ही दाल है। तो 200 ग्राम दाल में हमारे कम से कम 14 से 15 dahi vade बन जाएँगे। तो फ्रेंड, जैसा कि आप देख ही सकते हैं, हमारे वड़े जो हैं फूल कर डबल हो गए हैं और यह कितने फूले फूले लग रहे हैं। तो हमारा ये वाला बैच भी तैयार हो गया है। तो हम इन वड़ों को निकाल लेते हैं और चलते हैं आगे के प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड्स, इन वड़ों को आप ऐसे ही खा सकते हैं, खाने में काफ़ी करारे हैं। अगर dahi vade बनाने हैं तो हमें इन्हें गुनगुने गर्म पानी में डालना होगा। तो मैंने एक बाउल में गुनगुना गर्म पानी ले लिया है। अब वड़ों को मैं इसमें डाल देती हूँ। सारे वड़ों को बाउल में डालने के बाद हम इन्हें ढक देंगे। एक घंटे के बाद हम इनका पानी निकाल कर इनको दही में डुबाएंगे। तो फ्रेंड्स, जब तक हमारे वड़े फूल रहे हैं तब तक हम एक बाउल में 200 ग्राम या 150 ग्राम चीनी लेंगे। चीनी की मात्रा आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद मैं छोटे कलछुल से दो कलछुल दही डाल रही हूँ और इसके बाद इन्हें अच्छे से फेंट लेंगे। जब दही अच्छी तरह से फीट जाए तो हम इसमें और एक्स्ट्रा जो हमारा दही है वो भी डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक लीटर दूध का दही बनाया था जो मैं इसमें यूज कर रही हूँ। दही को डालने के बाद हम इस दही को भी अच्छी तरह से फेंट लेंगे और एकदम स्मूथ कर लेंगे।
तो फ्रेंड, जैसा कि आप देख ही सकते हैं, हमारी दही जो है अच्छी तरह से फिट गई है और यह dahi vada बनाने के लिए रेडी है। तो फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं अपने वड़ों की तरफ। तो वड़ों को मैंने पानी से निकाल लिया है। तो अब हम इनके ऊपर दही डालने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अब इन वड़ों के ऊपर जो हमने दही को फेंट कर रखा था ना, उस दही को इसके ऊपर डाल देंगे। तो ये लीजिए, वड़ों के ऊपर मैंने दही को भी डाल दिया। तो ये हमारा मिर्ची वाला dahi vada जो है वो बनकर तैयार हो गया है। तो इन वड़ों को मैंने एक प्लेट में भी निकाल लिया है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमने मसाला तैयार किया था, काला नमक, जीरा पाउडर, उसको डाल देंगे और उसके ऊपर लाल मिर्ची का पाउडर डाल देंगे। तो ये लीजिए, हमारे mirchi ke dahi bade बनकर तैयार हैं। फ्रेंड्स, हमारे mirchi ke dahi bade भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। बस फ़र्क इतना होता है कि ये खाने में अंदर से तीखा तीखा लगता है। तो जिनको तीखा पसंद है, चटपटा पसंद है, वो इन दही वड़ों को ज़रूर ट्राई करें।
Audio Jungle.